Hi everyone, myself doctor Nagendra Thalor, intervention cardiologist. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि atrial septal defect क्या होता है। तो atrial septal defect एक कंजेनाइटल defect है जो हार्ट के जो ऊपर के चैम्बर रहते हैं जिनको atrium बोलते हैं, right atrium, left atrium और दोनों के बीच में सेप्टम रहता है। तो उस सेप्टम में यदि कोई होल होता है तो उसको atrial septal defect बोलते हैं। Atrial septal defect को short में ASD भी बोलते हैं। ASD मेनली चार टाइप का होता है, जिसमें सबसे कॉमन रहता है ओस्टियम सेकंडम ASD। इसका मतलब है कि जो सेप्टम है सेप्टम है उसके एकदम सेंटर में जो होल है उसको ओस्टियम सेकंडम टाइप का ASD बोलते हैं और ये 75% केसेज में रहता है। दूसरा रहता है ओस्टियम प्राइमम septal defect, जो कि जैसे ये अपना सेप्टम है तो इसके लोअर एंड की तरफ रहेगा, तो ये 20% केसेज में रहता है। इसके अलावा साइनस वेनोसस ASD और कोरोनरी साइनस टाइप ASD भी होते हैं। Atrial septal defect के क्या-क्या कारण हो सकते हैं? तो इसके मोस्टली जेनेटिक कॉज रहते हैं, एनवायरनमेंटल कॉज रहते हैं या कुछ मैटरनल कॉज रहते हैं। मैटरनल कॉज में बात करें तो प्री जेस्टेशनल डायबिटीज हो, मदर को कोई इन्फेक्शन हो गया जैसे रूबेला है, या मदर बहुत ज़्यादा स्मोकिंग कर रही हो, अल्कोहल लेते हो, या फिर कुछ मेडिसिन जैसे थैलिडोमाइड है, रेटिनोइड है या एंटी कन्वल्जेंट मेडिसिन ली हुई होती हैं तो उनमें भी ASD के चांसेस बढ़ जाते हैं। Atrial septal defect में होता क्या है कि जैसे अपना हार्ट रहता है उसका जो नॉर्मली है लेफ्ट साइड का प्रेशर ज़्यादा रहता है राइट साइड के हार्ट से, तो Atrial septal defect में लेफ्ट साइड का प्रेशर ज़्यादा है तो होल के थ्रू जो ब्लड है वो लेफ्ट साइड से राइट साइड में जाने लग जाएगा, तो राइट साइड का जो वॉल्यूम है वो बढ़ बढ़ जाएगा और जैसे जैसे टाइम निकलेगा राइट साइड के जो right atrium और right ventricle है वो टाइम के साथ साथ वो भी डायलेट होते जाएंगे। तो यदि राइट साइड के चैम्बर डायलेट होंगे तो फिर वो सेप्टम को प्रेस करेंगे और जो लेफ्ट साइड के चैम्बर हैं वो नैरो होते जाएंगे, जिसके कारण फिर पेशेंट को सिम्टम चालू होते जाते हैं और जैसे जैसे उसकी एज बढ़ती जाएगी ये सिम्टम भी उसमें ज़्यादा बढ़ते रहते हैं। मोस्ट ऑफ पेशेंट जो ASD के रहते हैं वो एसिम्टोमेटिक रहते हैं, इसलिए वो अर्ली लाइफ में अनडायग्नोज्ड रहते हैं और फिर जब वो यंग हो जाते हैं, एडल्ट होते हैं, उस टाइम पे जाके पता चलता है। कुछ बच्चे रहते हैं जिनमें आ, कुछ सिम्टम आ सकते हैं, जैसे उसमें बार बार उनको कफ हो रहा है, कोल्ड हो रहा है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो रहे हैं, या फिर उनका प्रॉपर वेट गेन नहीं हो रहा है, तो इस तरह के कुछ सिम्टम आ सकते हैं। ओल्डर चिल्ड्रन रहते हैं उसमें जैसे थकान होना या सांस की दिक्कत होना, इस तरह के सिम्टम आ सकते हैं। वो यदि अपने साथ वाले बच्चों के साथ में खेलता है तो उनके कंपैरिजन में जल्दी थक जाता है। ASD का यदि शुरू में पता नहीं चलता और ये बच्चा बड़ा होके एडल्ट बन जाता है और जैसे ही वो तीस साल, चालीस साल या पचास साल का हो जाता है, उस टाइम पे भी फिर उसको सिम्टम चालू हो जाते हैं। तो उस कंडीशन में उसको सांस लेने में दिक्कत रहेगी, छाती में दर्द रहेगा, उसको पाल्पिटेशन रहेगा, यानी उसकी धड़कन उसको ज़्यादा फील होती रहेगी और जल्दी थक जाएगा और कई बार पेशेंट को स्ट्रोक भी हो जाता है। इसलिए कई बार जो यंग पेशेंट रहते हैं चालीस के आसपास के और उनमें स्ट्रोक हो जाता है, सी वी ए पैरालिसिस हो जाता है, तो उसमें ASD भी डायग्नोज हो जाता है कई बार कि ASD में जो होल रहता है उसके कारण कोई अम्बोलाई वहाँ से मोबिलाइज होके ब्रेन में चला जाता है और स्ट्रोक कर देता है। ASD को डायग्नोज करने के लिए अपन बेसिक टेस्ट करवाते हैं जिसमें ईसीजी रहता है, फिर चेस्ट एक्सरे रहता है। चेस्ट एक्सरे में हार्ट की साइज बढ़ी हुई आती है, यानी कार्डियोमेगेली रहती है। टू डी इकोकार्डियोग्राफी में atrial septal defect के बारे में काफ़ी सारी जानकारी मिल जाती है, यानी कि इसकी लोकेशन कहाँ पे है, साइज कितनी है और कोई दूसरी एनोमली तो नहीं है साथ में। और यदि उसमें कलर डाल के ये दे सकते हैं कि वो शंट का डायरेक्शन कहाँ है, यानी लेफ्ट atrium से राइट की तरफ जा रहा है या राइट से लेफ्ट की तरफ, तो कलर कलर के थ्रू उसका डायरेक्शन पता चल जाता है। एडल्ट पेशेंट है तो उसमें अपन ट्रांस इसोफेजियल इकोकार्डियोग्राफी भी कर सकते हैं। उसमें अपन इसोफेगस के थ्रू एक ट्यूब लगाते हैं जो कि हार्ट के लेवल तक लेके जाती हैं और फिर उसमें हार्ट का पूरा इको स्कैन कर लेते हैं जिसमें ASD की साइज़ कितनी है, लोकेशन कितना है, पल्मोनरी वेन नॉर्मल है या नहीं है, कोई एसोसिएटेड एनोमली है, वो सब अपन इवेलुएट कर लेते हैं। और होल को बंद करने के लिए डिवाइस से बंद कर सकते हैं या फिर surgery करनी पड़ेगी, वो भी अपन ट्रांस इसोफेजियल इकोकार्डियोग्राफी से पता कर लेते हैं। Atrial septal defect का Management करने के लिए अपने पास दो मेथड रहते हैं, या तो अपन डिवाइस क्लोजर करें या फिर सर्जिकल क्लोजर करें। बच्चों में ASD की अपने आप बंद होने की टेंडेंसी रहती है और मोस्टली एक से दो साल में यदि छोटा ASD है तो वो अपने आप ही बंद हो जाता है। यदि लेस देन थ्री एम एम है तो हंड्रेड परसेंट केसेज में वो बंद हो जाता है। यदि थ्री से फाइव एम एम है तो वो एटी सेवन परसेंट केसेज में बंद हो जाता है। और यदि फाइव टू एट एम एम का Atrial septal defect है तो वो अराउंड सेवेंटी एटी परसेंट केसेज में क्लोज हो जाता है। लेकिन यदि atrial septum more than eight M M है तो उसके अपने आप बंद होने के बहुत कम चांसेस होते हैं। तो उस केस में फिर अपन डिवाइस क्लोजर करते हैं या सर्जिकल क्लोजर करते हैं। Device closure mostly ostium secundum type ASD के लिए किया जाता है। बाकी दूसरे टाइप के जो ASD हैं उनके लिए surgery ही करना पड़ता है। डिवाइस क्लोजर में अपन पेशेंट के जो पैर में मोटी नस रहती है जिसको फिमोरल वेन बोलते हैं, उसके थ्रू एक ट्यूब अपन लेके जाते हैं होल तक और उस ट्यूब के थ्रू एक बटन नुमा डिवाइस होती है, उसको वहाँ पे ले जाके वहाँ पे उसको फिक्स कर देते हैं और होल को क्लोज कर देते हैं। सर्जिकल क्लोजर के लिए अपन ओपन हार्ट surgery करनी पड़ती है या फिर मिनिमल इन्वेजिव surgery करके भी उसको क्लोज किया जा सकता है।
यदि डिफेक्ट छोटा है तो उसमें डायरेक्ट सूचरिंग करके भी अपन क्लोज कर सकते हैं, या डिफेक्ट बड़ा है तो फिर अपना पेरिकार्डियम का कुछ पेच लेते हैं और वो पेच वहाँ लगा के उसको सूचर कर देते हैं और होल को बंद कर देते हैं। ASD को क्लोज करने के बाद में पेशेंट को छः महीने तक एस्प्रिन की टेबलेट देते हैं ताकि वहाँ पे कोई क्लोट वगैरह नहीं बने। और छः महीने तक यदि उसको कोई डेंटल प्रोसीजर होना है या कोई surgery होनी है तो उसके लिए एंटीबायोटिक देना रहता है ताकि उसको एंडोकार्डाइटिस नहीं हो, वाल में कोई इन्फेक्शन नहीं हो। ASD क्लोज करने के बाद में नेक्स्ट मॉर्निंग पेशेंट का इको करते हैं और चेक करते हैं कि डिवाइस या पेच है जो अपनी जगह पे है। उसके बाद में एक महीने पे, तीन महीने पे, छः महीने पे और वन ईयर पे पेशेंट का इको करते हैं और उस डिवाइस को या पेज को फॉलोअप करते हैं। Atrial septal defect को अपन यदि 25 ईयर से पहले क्लोज करते हैं तो उसके बाद में पेशेंट की जो लाइफ है वो नॉर्मल पर्सन की लाइफ के जैसे ही रहती है, उसमें आगे जाके उसको ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होते। लेकिन यदि अपन ASD को क्लोज करते हैं चालीस साल के बाद में या पचास साल के बाद में तो उसको सिम्टम में तो रिलीफ मिलेगा, लेकिन आगे चल के उसको हार्ट फेलियर होना, एट्रियल फिब्रिलेशन होना, स्ट्रोक होना या पल्मोनरी हाइपरटेंशन जैसी कुछ कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। यदि atrial septal defect के बारे में आपका कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। थैंक्स।